तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम मोबाइल से ही IRCTC एप्लीकेशन की मदद से ट्रेन की टिकट को बुक करना सीखने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में IRCTC एप्लीकेशन की मदद से ट्रेन की टिकट को बुक करना सिखाने वाला हूं। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको IRCTC एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। कुछ इस टाइप का होम पेज आपको दिखाई पड़ता है। यहाँ पे ऊपर पे ही आपको ट्रेन वाला ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पे ट्रेन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको इसके बाद बुक टिकट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको फ्रॉम में वो जगह डाल लेनी है जहाँ से भी आपको यात्रा करनी है। जैसे मुझे नासिक से यात्रा करनी है तो यहाँ पे मैं नासिक डाल लूँगा, तो यहाँ पे मेरे सामने नासिक रोड रेलवे स्टेशन आ चुका है। और इसके बाद टू में आपने वो जगह डाल लेनी है जहाँ तक आपने यात्रा करनी है, मतलब अपनी डेस्टिनेशन आपने डाल लेनी है। जैसे यहाँ पे मैं दिल्ली टाइप करता हूँ तो दिल्ली में जितने भी रेलवे स्टेशन हैं सबकी लिस्ट यहाँ पे आ जाती है। आप चाहें तो कोई पर्टिकुलर भी इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं या कोई भी इनमें स्टेशन दिल्ली का सेलेक्ट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे न्यू दिल्ली वाला स्टेशन सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे क्लास में आपको ऐसे ही रहने देना है, कोटा में भी आपको ऐसे ही रहने देना है। इसके बाद यहाँ पे आपने वो डेट सेलेक्ट कर लेनी है जिस भी डेट को आप यात्रा करना चाहते हैं। यहाँ पे मंथ दिए हुए हैं, इस आइकन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आगे आगे मंथ यहाँ पे बढ़ते रहते हैं। आपको अपनी डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है कि किस डेट को आपने अपनी यात्रा करनी है। जैसे यहाँ पे हम अभी एक दिसंबर सेलेक्ट कर रहे हैं। डेट सेलेक्ट करने के बाद ओके यहाँ पे आपने कर लेना है। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे जस्ट सर्च ट्रेन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे जितनी भी ट्रेन है नासिक से दिल्ली की ओर जाती हैं एक दिसंबर की, सबकी लिस्ट यहाँ पे आ जाती है। जैसे इस ट्रेन की अगर बात करें तो इसका नाम निजामुद्दीन राजधानी है और इसका नंबर यहाँ पे आपको दिख रहा है। ये नासिक से अट्ठारह बज के बीस मिनट में पहुँचती है, मतलब शाम को छः बज के बीस मिनट में नासिक पहुँचती है और अगले दिन सुबह दो दिसंबर सैटरडे को नौ बज के पचपन मिनट पे हजरत निजामुद्दीन पहुंचती है। ध्यान रहे हमने वहां पे डाला था अपनी डेस्टिनेशन न्यू दिल्ली भी रेलवे स्टेशन, लेकिन ये जितनी भी ट्रेन यहाँ पे दिखाता है वो दिल्ली तक के लिए दिखाता है, चाहे कोई भी स्टेशन हो। तो ये वाली ट्रेन हजरत निजामुद्दीन दिल्ली में पहुंचने वाली है और इसको पहुंचने में कितना टाइम लगने वाला है, पंद्रह घंटे के आसपास लगने वाला है, ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा ये ट्रेन सभी दिनों चलती है, यहाँ पे मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे सभी दिनों में हाईलाइट हुआ है, तो ये ट्रेन सभी दिनों में चलती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अभी हमें थ्री एसी में टिकट करानी है तो यहाँ पे थ्री एसी वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं अवेलेबल सीट हमें दिखा रहा है कि कितनी सीट थ्री एसी में इसमें अवेलेबल है। इसी तरह से आप टू एसी में भी चेक कर सकते हैं और वन एसी में भी चेक कर सकते हैं। जैसे थ्री एसी में की बात करें तो यहाँ पे 56 सीट अभी अवेलेबल है और इसका प्राइस भी यहाँ पे नीचे की ओर दिया गया है। ये सिलेक्ट करने के बाद आपको सीधा पैसेंजर डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी IRCTC की आईडी डालनी पड़ेगी। हमने ऑलरेडी इसमें अपनी IRCTC आईडी लॉगिन कर रखी है, तो यहाँ पे अभी हमें ये चार डिजिट का हमारा IRCTC पिन पूछ रहा है। अगर आपको नहीं पता कि कैसे आप IRCTC की आईडी क्रिएट कर सकते हैं या आपके पास IRCTC आईडी नहीं है तो इसमें भी मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है कि कैसे आप IRCTC आईडी क्रिएट कर सकते हैं। उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, चाहे तो उस लिंक पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं और अपनी IRCTC आईडी क्रिएट कर सकते हैं। पिन डालने के बाद और यहाँ पे कैप्चा कोड एंटर करने के बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे इसके बाद आपने क्लिक कर लेना है। और दोबारा से उसी पेज पे अभी हम आ चुके हैं और यहाँ पे दोबारा से आपने पैसेंजर डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे ये बोल रहा है कि आपने सर्च बॉक्स में टाइप किया था अपनी डेस्टिनेशन न्यू दिल्ली, लेकिन ये जो ट्रेन है वो निजामुद्दीन के लिए है, मतलब निजामुद्दीन भी दिल्ली में ही रेलवे स्टेशन है लेकिन एक अलग रेलवे स्टेशन है, तो यहाँ पे आपको कंफर्म कर लेना है। इसके बाद ओके वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं पैसेंजर हमने इसमें ऑलरेडी ऐड किए हुए हैं, तो इसमें सभी पैसेंजर की लिस्ट आ चुकी है। तो अगर आप कोई नया पैसेंजर ऐड करना चाहते हैं तो अभी हम जस्ट इसे स्किप कर रहे हैं। इसके बाद कुछ इस टाइप का खुल के आ जाता है। यहाँ पे आपकी ट्रेन की पूरी इंफॉर्मेशन दी हुई है, ये कब नासिक रोड पहुंचती है, कितने तारीख को पहुंचती है, कितना टाइम ये नासिक से निजामुद्दीन के लिए लेने वाली है और कब निजामुद्दीन ये पहुंचने वाली है, यहाँ पे डेट भी दी हुई है और थ्री एसी में आप अपनी टिकट को करा रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे बारी आती है पैसेंजर सेलेक्ट करने की। आपको क्या करना है, पैसेंजर का नाम यहाँ पे डालना पड़ेगा। ऐड न्यू वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपने अपना नाम डाल लेना है, एज डाल लेना है और जेंडर यहाँ पे डाल लेना है। नेशनलिटी आपकी इंडियन रहेगी और यहाँ पे बर्थ प्रेफरेंस आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे साइड लोअर सेलेक्ट किया हुआ है, इसमें अगर साइड लोअर सीट अवेलेबल रहेगी तो हमें साइड लोअर सीट मिल जाएगी और मील प्रेफरेंस में हमने कोई भी ऑप्शन इसमें नहीं डाला है। इसके बाद आपको क्या करना है, ऐड पैसेंजर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपसे ये फूड भी चॉइस करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे फूड प्रेफरेंसेज में आपको जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हम नो फूड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहे हैं। इसके बाद ऐड पैसेंजर वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। एक बंदे की टिकट कराना चाहते हैं तो एक बंदे का डिटेल आपने यहाँ पे डाल लेना है और भी बंदों की टिकट कराना चाहते हैं तो यहाँ पे आपने दोबारा से ऐड न्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे दूसरे पैसेंजर की हमने डिटेल पूरी डाल ली है। इसके बाद आपने ऐड पैसेंजर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे अभी हमारी दो पैसेंजर की डिटेल्स डल चुकी है, तो हमने दो बंदों की यहाँ पे टिकट अभी करा रहे हैं। इसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपने अपना मोबाइल नंबर डाल लेना है और यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी ऑटोमेटिकली सेलेक्ट रहती है। यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि जो आपकी टिकट है वो इस ईमेल आईडी पे भेज दी जाएगी और इस मोबाइल नंबर पे भेज दी जाएगी। जब आप IRCTC की आईडी बनाते हैं तो उस टाइम पर आपको ये जीमेल एड्रेस अपना डालना पड़ता है, तो ऑटोमेटिकली ये यहाँ पे इसने फैच कर लिया है। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो कंसिडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसका मतलब ये है कि अगर आपने यहाँ पे थ्री एसी में अपनी टिकट करा रखी है, लेकिन बाई चांस अगर टू एसी या वन एसी में कोई सीट खाली होती है तो ऑटोमेटिकली आपको टू एसी या वन एसी में आपका टिकट अपग्रेड हो जाएगा, लेकिन आपसे चार्ज ओनली थ्री एसी का ही लिया जाएगा। तो यहाँ पे आपने टिक कर लेना है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे बारी आती है पेमेंट की। यहाँ पे किस हिसाब से आप पेमेंट करना चाहते हैं, अलग अलग ऑप्शन दिए हुए हैं, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग। यहाँ पे अभी हम यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे यूपीआई वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। इसके बाद ट्रैवल इंश्योरेंस की बारी आती है। यहाँ पे zero point three five rupees only हमसे ये ट्रैवल इंश्योरेंस के ले रहा है, तो यहाँ पे यस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद रिव्यू जर्नी डिटेल वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है और अपनी पूरी इन्फॉर्मेशन एक बार दोबारा से आपने चेक कर लेनी है कि जो आपका ट्रेन है वो कहाँ से कहाँ तक है और कब उसका ट्रैवल डेट है। अपना नाम, पैसेंजर डिटेल यहाँ पे चेक कर लेनी है और अपना मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस यहाँ पे एक बार चेक कर लेना है। इसके बाद कैप्चा कोड यहाँ पे आपने एंटर करके प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और इसके बाद आपने यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद बारी आती है पेमेंट करने की। यहाँ पे मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे फ़ोन पे वाला ऑप्शन हम यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं। इस पे टिक करके आपको पे वाले ऑप्शन पे नीचे क्लिक कर लेना है। अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल लेना है और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे पाँच डिजिट का ओटीपी आपके मोबाइल में आएगा, वो डाल के आपने वेरीफाई एंड लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपसे ये पेमेंट करने के लिए बोल रहा है और आपने जितना भी अमाउंट है वो यहाँ पे पेमेंट कर देना है। तो इसने अभी आपके फ़ोन पे में एक रिक्वेस्ट भेज दी है इतना अमाउंट पे करने के लिए। इसे आपको नहीं काटना है, यहाँ पे इसे आपने मिनिमाइज करना है और अपने फ़ोन पे एप्लीकेशन पे चले जाना है। जैसे आप फ़ोन पे एप्लीकेशन पे जाते हैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली एक रिक्वेस्ट IRCTC की तरफ से आ जाती है। तो यहाँ पे जितना भी अमाउंट है आपने इसमें पे कर देना है। अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है और पे वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको अपना छः डिजिट का यूपीआई पिन डाल के यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, तो ऑटोमेटिकली आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आपका जो टिकट है वो बुक हो जाएगा। उसे देखने के लिए दोबारा से आपको IRCTC application में आना है और ट्रेन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और माई बुकिंग वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पे अपकमिंग जर्नी में आपकी जो बुकिंग वाली टिकट है वो अपने आप दिखाई देने लग जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका पीएनआर नंबर भी कुछ इस टाइप से दिखाई देगा। यहाँ पे जो आपकी ट्रेन है उसकी डिटेल्स यहाँ पे दिखाई देगी, पैसेंजर की इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पे दिखाई देगी और आपका जो ये टिकट है इसे आपकी ईमेल एड्रेस पे भी भेज दिया जाएगा। तो जैसे आप अपना ईमेल खोलते हैं तो एक मैसेज यहाँ पे आप देख सकते हैं बुकिंग कंफर्मेशन का IRCTC की तरफ से हमें आया हुआ है। ये आपका पूरा डिटेल टिकट का है, ये आपका पीएनआर नंबर है, ट्रेन का नाम, पूरी डिटेल आपको यहाँ पे दी हुई है। आपको क्या करना है, जब भी आप जर्नी करते हैं तो टीटी को या तो ये टिकट दिखा देना है या तो आप टीटी को बस अपना नाम भी बता सकते हैं, वो कंफर्म हो जाएगा कि जो भी टिकट वाला बंदा है वो आप ही हो। तो दोस्तों इस तरह से आप IRCTC application की मदद से बस घर बैठे ही अपने मोबाइल से ट्रेन की टिकट बुक कर सकते हैं। धन्यवाद।